जय श्री कृष्ण, राधे राधे। आज का प्रश्न है, अपने को शरीर में स्थित मानने से ही तो पुरुष कर्ता और भोक्ता बनता है, परंतु 13वें अध्याय के 21वें श्लोक में भगवान ने कहा है कि यह पुरुष शरीर में स्थित रहता हुआ भी कर्ता और भोक्ता नहीं है। यह कैसे? उत्तर है, यहाँ भगवान प्राणी मात्र के वास्तविक स्वरूप को बता रहे हैं कि वास्तव में अज्ञानी से अज्ञानी मनुष्य भी स्वरूप से कभी कर्ता और भोक्ता नहीं बनता, अर्थात उसके स्वरूप में कभी कर्तव्य और भोक्तव्य नहीं आता, परंतु अज्ञान के कारण मनुष्य अपने को कर्ता और भोक्ता मान लेता है और वह कर्तव्य भोक्तव्य भाव से बंध जाता है। अगर उसमें कर्तव्य भोक्तव्य भाव न हो तो वह संपूर्ण प्राणियों को मार कर भी नहीं मरता और न बंधता ही है। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।
जय श्री कृष्ण।